नमस्कार, आज मैं आपको गृह प्रवेश कैसे करें, कब करें, क्या करें, क्या ना करें, नियम, कितनी प्रकार के गृह प्रवेश होते हैं, गृह प्रवेश से संबंधित संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूँ। दोस्तों, हिंदुओं में जब भी कोई व्यक्ति नया घर बनवाता है तो उसमें रहने से पहले ईश्वर को घर पर आमंत्रित करता है। इसके लिए गृह प्रवेश की पूजा करवाई जाती है। नया घर हमारे लिए मंगलकारी हो और उसमें सुख शांति का वास हो, इसलिए गृह प्रवेश के समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले पंडित जी से गृह प्रवेश की तिथि और समय जरूर निकलवाएं। गृह प्रवेश के लिए शुभ मुहूर्त का ध्यान जरूर रखें। किसी विद्वान ब्राह्मण की सहायता लें जो विधि पूर्वक मंत्रोच्चारण कर गृह प्रवेश की पूजा को संपूर्ण करवाए। दोस्तों, माघ, फागुन, वैशाख और ज्येष्ठ माह गृह प्रवेश के लिए उत्तम बताए गए हैं। इसके अलावा कुछ दिनों में भी गृह प्रवेश करना शुभ माना गया है, जैसे बसंत पंचमी, अक्षय तृतीया, गुड़ी पड़वा और दशहरा जैसे दिन शुभ माने गए हैं, जब होली, अधिक मास और श्राद्ध पक्ष अशुभ हैं। दोस्तों, मंगलवार और रविवार को गृह प्रवेश नहीं किया जाता है। विशेष परिस्थितियों में शनिवार के दिन भी गृह प्रवेश वर्जित माना गया है। सप्ताह के बाकी दिनों में से किसी भी दिन गृह प्रवेश किया जा सकता है। अमावस्या में गृह प्रवेश ना करें। और दोस्तों, शुक्ल पक्ष की द्वितीया, तृतीया, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, दशमी, एकादशी, द्वादशी और त्रयोदशी तिथियां प्रवेश के लिए शुभ मानी गई हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार गृह प्रवेश पूजा तैयार घर में होना चाहिए, मतलब घर में कंस्ट्रक्शन का कार्य पूरा हो चुका हो, दरवाजे, खिड़कियां, नल, बिजली सब लग चुके हों। गृह प्रवेश से पहले मजदूरों की पेमेंट भी जरूर कर दें। मजदूरों का पैसा उधार रहने से उस घर का गृह प्रवेश कभी भी शुभ नहीं माना जाता। गृह प्रवेश से पहले पूरे घर को साफ सुथरा करें, पानी में नमक डाल के पूरे घर में पोंछा लगाएं। मुख्य द्वार को अच्छी तरह से सजाना चाहिए। मुख्य द्वार को गेंदे के फूलों और आम के ताज़े पत्तों के वंदनवार से सजाएं। वंदनवार के साथ ही मुख्य द्वार पर रंगोली जरूर बनाएं। ग्रंथों में ऐसा कहा गया है कि यदि आप ईश्वर को अपने घर पर आने का न्योता दे रहे हैं तो आपको उन्हें प्रसन्न करने के लिए द्वार को जरूर सजाना चाहिए। और देवी लक्ष्मी को रंगोली बहुत पसंद है। यदि आप उसे घर के द्वार पर बनाते हैं तो आपके घर में माँ लक्ष्मी वास करती है। दोस्तों, ये ध्यान रखें कि रंगोली लोगों के घर में प्रवेश करने के रास्ते में ना आए। आप मुख्य द्वार को स्वास्तिक चिन्ह और अन्य शुभ चिन्हों से सजा सकते हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि घर का प्रवेश द्वार वास्तु पुरुष का चेहरा है और सकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव को बढ़ाता है।
दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि मुख्य द्वार पर कोई वस्तु ना रखी हो या कोई बाधा ना हो। और दोस्तों, सूखा वंदनवार ना लगाएं। जब वंदनवार सूख जाए तो निकालकर विसर्जन कर देना चाहिए। गृह प्रवेश पूजा के लिए शुभ रंगों वाले साफ सुथरे कपड़े पहने, काले रंग के कपड़े ना पहने। मंगल कलश के साथ सूर्य की रोशनी में नए घर में प्रवेश करना चाहिए। मंगल कलश में गंगा जल, शुद्ध जल भरकर पंच पल्लव लगाएं, कलश पर स्वास्तिक बनाएं, उसके मुख पर कलावा बांधें और उसे सिर पर रख के ही आपको गृह प्रवेश करना है। पति पत्नी दोनों साथ में नए घर में प्रवेश करें। पुरुष पहले दाहिना पैर और स्त्री बायां पैर बढ़ाकर नए घर में प्रवेश करे। भगवान गणेश की प्रतिमा, दक्षिणावर्ती शंख, श्री यंत्र को गृह प्रवेश वाले दिन घर में ले जाना चाहिए। दोस्तों, स्त्री ने तो कलश उठाया होगा, पुरुष अपने हाथों में गणेश जी की प्रतिमा, श्री यंत्र, शंख लेके घर में प्रवेश करें। एक पात्र में साफ कपड़ा बिछा के सब रख सकते हैं। अगर घर में छोटी कन्या है तो उनको भी पहले गृह प्रवेश करवा सकते हैं। दोस्तों, तुलसी का पौधा भी साथ लेके गृह प्रवेश करें। घर का कोई अन्य सदस्य इसे ले सकता है। धार्मिक ग्रंथों को भी लेके घर में प्रवेश करना शुभ होता है। रामायण, श्रीमद् भगवत गीता लेके प्रवेश कर सकते हैं। युगल सरकार यानी जोड़ा की प्रतिमा लेके भी गृह प्रवेश कर सकते हैं, जैसे सीता राम, राधा कृष्ण, गौरी शंकर, माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की। दोस्तों, कोई भी खाली हाथ गृह प्रवेश ना करे, कुछ ना कुछ जरूर हाथ में रखे, कुछ मीठा या कोई फल ले सकते हैं। दोस्तों, नए घर में प्रवेश के समय घर के स्वामी और स्वामिनी पांच मांगलिक वस्तुएं, नारियल, पीली हल्दी, गुड़, चावल, दूध अपने साथ लेकर नए घर में प्रवेश करें। दोस्तों, ये भी एक पात्र में रख सकते हैं। मंत्र उच्चारण, मंगल गीतों के साथ शंख बजाते हुए नए घर में प्रवेश करना चाहिए। इसके बाद भगवान गणेश का ध्यान करते हुए गणेश जी के मंत्रों के साथ घर के ईशान कोण में या फिर पूजा घर में कलश की स्थापना करें। शांति और समृद्धि को आमंत्रित करने के लिए नए घर में हवन करना चाहिए। नए घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को खत्म करने और सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करने के लिए गणेश पूजा, वास्तु पूजा, नवग्रह शांति पूजा के साथ हवन होना चाहिए। इस दिन आप घर में सत्यनारायण की कथा, सुंदरकांड का पाठ करवा सकते हैं। घर की रसोई भी खास मानी जाती है। रसोई घर में भी पूजा करनी चाहिए। नल की, वरुण देवता की पूजा करें, चूल्हे की, अग्नि देवता की पूजा और स्टोर जहां राशन वगैरह रखते हैं वहां धूप दीप के साथ कुमकुम, हल्दी, चावल आदि से पूजन कर स्वास्तिक चिन्ह बनाना चाहिए। मंदिर की स्थापना भी इस दिन होगी। श्री गणेश और माँ लक्ष्मी को आरंभ में विराजित कर लें। जो भी प्रतिमा श्री यंत्र आपके पास है उनको मंदिर में स्थापित कर देंगे। रसोई घर में सबसे पहले दूध उबालें या दूध से कुछ मीठा जैसे खीर बना सकते हैं, हलवा भी इस दिन बना सकते हैं। जब आप दूध उबालें तो इतना ध्यान रखें कि उस दूध में थोड़ा उफान आ जाए, मतलब थोड़ा दूध चूल्हे पर गिर जाए, ये वृद्धि का कारक है। और जो भी पहले मीठा बनाएं, इसके पहले भगवान को भोग लगाएं, छोटी कन्याओं को खिलाएं, ब्राह्मण को पहले दें, गरीबों को खिलाएं, दान दक्षिणा दें, मेहमानों को प्रसाद बांटें। घर में बने भोजन से सबसे पहले भगवान को भोग लगाएं, पितरों के लिए निकालें, गाय माता के लिए निकालें, कौआ, कुत्ता, चींटी आदि के निमित्त भोजन निकालें, ब्राह्मण को दें, फिर सभी को भोजन करवाएं। दोस्तों, गृह प्रवेश के दिन निराहार रहना चाहिए। सुबह स्नान के बाद साफ वस्त्र धारण करें और परिवार और घर वालों के साथ घर में प्रवेश करें। गृह प्रवेश के बाद घर खाली ना रहे, कोई ना कोई उसमें ज़रूर रहे। वैसे तो 40 दिनों तक घर में कोई ना कोई ज़रूर रहे। ऐसा ना हो सके तो गृह प्रवेश पूजा के 3 दिन तक कम से कम घर को खाली ना छोड़ें। वहीं पर रात को सोएं, दिए लगाएं, घंटी शंख बजा के पूजा आरती करें। कुछ अन्य बातों का ध्यान रखें। पूजा होने से पहले घर के अंदर खाना ना खाएं। मुख्य द्वार पर जूते चप्पल का ढेर ना हो। मेहमान आए तो उन्हें कहीं एक किनारे पर उनके जूते चप्पल उतरवा दें। जब भी नए घर में जाएं, पुरानी झाड़ू ना लेके जाएं। नए घर में नई झाड़ू का उपयोग करें। गृह प्रवेश की पूजा में पूरे घर का गंगा जल से शुद्धिकरण करना चाहिए, धूप दीप दिखाना चाहिए। दोस्तों, रसोई में पहले दिन गुड़ व हरी सब्जियां रखना शुभ माना जाता है। घर में सामान ले जाते समय ध्यान रखें कि टूटी फूटी खंडित चीज़ें सबसे पहले घर में ना लेके जाएं। ईशान कोण में कूड़ा करकट ना रखें, मुख्य द्वार के पास कूड़ेदान ना रखें। पूजा के दौरान आप मेहमानों के लिए बैठने की उचित व्यवस्था करें। ध्यान रखें कि कोई भी खाली हाथ घर से ना जाए। आप अपने बजट के अनुसार कुछ भी दे सकते हैं, जैसे भगवान की मूर्ति, एक छोटा सा चांदी का सिक्का, मिठाई का डिब्बा या ताज़े जीवित पौधे, कुछ भी हो सकता है। ब्राह्मण को भोजन करवा के दान दक्षिणा ज़रूर दें। दोस्तों, गृह प्रवेश पूजा दरवाज़ों और खिड़कियों को बंद करके ना करें। पूरी जगह को यथासंभव हवादार रखने की कोशिश करें। दोस्तों, तीन तरह के गृह प्रवेश होते हैं। पहला है अपूर्व गृह प्रवेश। दोस्तों, अपूर्व गृह प्रवेश पूजा तब की जानी चाहिए जब आपने कोई नया घर खरीदा हो।
दूसरा है सपूर्व गृह प्रवेश। सपूर्व गृह प्रवेश पूजा तब कराई जाती है जब आप अपने घर में बहुत लंबे समय के बाद फिर से रहने आते हैं। मान लीजिए यदि आप कई वर्षों से अपने होम टाउन से दूर कहीं बाहर काम कर रहे थे और इस दौरान आपके घर में कोई नहीं रहता था, तो सपूर्व गृह प्रवेश पूजा कराने की सलाह दी जाती है। पूजा करने से पहले अपने घर की अच्छी तरह से साफ सफाई कर लें। तीसरा है द्वंद्व गृह प्रवेश। यह गृह प्रवेश पूजा तब करानी चाहिए जब आप किसी प्राकृतिक आपदा के कारण या किसी परेशानी के चलते अपना घर छोड़ने के कई वर्षों के बाद वापस रहने आए हों। दोस्तों, कोई इमारत घर बनाने के लिए धरती की खुदाई करते हैं तो कितने ही जीव जंतु मर जाते हैं। पेड़ों को काटते हैं तो पेड़ों के काटने का दोष तो होता ही है, साथ ही कितने ही जीवों के घर नष्ट हो जाते हैं और पत्थरों को तोड़ते हैं तो इन बुरे दोषों को दूर करने के लिए और ईश्वर से आशीर्वाद लेने के लिए गृह प्रवेश पूजा हवन किया जाता है। ये नकारात्मक तरंगों को दूर करते हैं और अच्छी ऊर्जाओं के साथ नई शुभ शुरुआत के प्रतीक होते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।